अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। मौसम अच्छा हो गया है तो I hope आप लोगों के पेपर्स भी अच्छे तरीके से हो जाएं और आप लोगों की तैयारी भी हंड्रेड परसेंट हो और आप लोग अच्छे मार्क्स लेकर जो है वो पास हो जाएं। अल्लाह अल्लाह करके सरकारी स्कूलों में जो है वो फाइनल एग्ज़ाम्स हो चुके थे। अभी भी कुछ स्कूल्स के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, मतलब इतना डिले आया है, जो एग्ज़ाम्स फरवरी में ख़त्म हो जाने चाहिए थे वो मार्च के मिड में भी अभी तक हो रहे हैं। तो यहाँ से आप लोग सरकारी स्कूलों की इंतज़ामिया को देख लें, हालात देख लें। सरकारी स्कूल्स जो हैं वो मेजर एक एलिमेंट है हमारे एजुकेशन का, क्योंकि हर कोई प्राइवेट स्कूल अफोर्ड नहीं कर सकता। तो सरकारी स्कूलों के जो मामलात हैं, जो सेटलमेंट है, जो जो भी मैनेजमेंट वगैरह है वो परफेक्ट होनी चाहिए। मगर अफसोस की बात है कि अभी तक ऐसा नहीं है। जैसे इम्तिहानात में आप लोगों की ताख़ीर आई थी, उसी तरह आप लोगों के रिज़ल्ट में भी ताख़ीर आ रही है। स्टूडेंट्स को ये भी एक मेजर मसला है कि अब उनका रिज़ल्ट भी डिले हो रहा है। Result delay होने की सबसे बड़ी वजह यही है कि असातिज़ा ही मौजूद नहीं है। मतलब आप लोग देख सकते हैं कि पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम जो है वो किस हिसाब से चल रहा है। बारह सौ से ज़ायद सरकारी स्कूल सिर्फ पंजाब भर में है और सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार असातिज़ा हैं। मतलब एक स्कूल में तीन तीन असातिज़ा भी नहीं है मौजूद। हिसाब किया जाए तो बहुत कम तादाद है ये असातिज़ा की। चार हज़ार में से भी दो हज़ार असातिज़ा जो है वो मसरूफ़ है अपने बाकी कामों में, क्योंकि गवर्नमेंट की ड्यूटीज़ लग रही है, इलेक्शंस आने वाले हैं, वो लोग वहाँ पे मसरूफ़ हैं, जिसकी वजह से आप लोगों के पास सिर्फ दो हज़ार असातिज़ा बनते हैं और लाखों की तादाद में स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी इस साल, अब फेब में और मार्च में अभी स्टूडेंट्स जो हैं वो पेपर दे रहे हैं। तो मतलब पेपर्स चेक करने वाली मैनेजमेंट ही नहीं है, तो आप लोगों के आगे रिजल्ट आने में तो और मज़ीद ताख़ीर हो सकती है। तो I hope management जो है वो होश कायम करे। उनके लिए फर्स्ट प्रायोरिटी एजुकेशन सिस्टम को चलाना है, आपकी नेक्स्ट क्लास के लिए पेपर्स तैयार करना है, पेपर्स चेक करना है और आपके रिजल्ट्स को सामने लाना है, ना कि गवर्नमेंट के काम ज़्यादा ज़रूरी हैं। सब चीज़ें तो चलती रहती है मगर फ्यूचर को दाव पे नहीं लगाना चाहिए। तो ये खबर उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है जो अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। वन से लेकर एट्थ क्लास तक के जितने स्टूडेंट्स हैं, I hope उन लोगों का रिजल्ट जल्द से जल्द सामने आए और जिन स्टूडेंट्स के ऑलरेडी पेपर हो रहे हैं वो भी जल्दी ख़त्म हो जाए, ताकि आप लोग अपना नया सेशन स्टार्ट कर सके, आगे बढ़ सके। क्योंकि जब तक आप लोग आगे नहीं बढ़ेंगे तो आप लोग पाकिस्तान का नाम रोशन नहीं कर सकते, अपने लिए कुछ नहीं कर सकते। तो स्ट-, अ, मैं उम्मीद यही करती हूँ कि हमारी जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है वो जल्द से जल्द असातिज़ा को भर्ती करे, क्योंकि इस साल छः लाख पचहत्तर हज़ार से ज़ायद स्टूडेंट्स थे जिन्होंने एग्ज़ाम्स दिए हैं। ये अभी सिर्फ ओवरऑल बात नहीं हो रही, ये सिर्फ पंजाब के कुछ ही फेमस गवर्नमेंट स्कूलों की बात हो रही है जहाँ पे इतने स्टूडेंट्स थे। और अगर हम लोग कैलकुलेट करना शुरू कर दें और पंजाब के वो इलाके भी इंक्लूड कर ले जहाँ पे सरकारी स्कूल्स मौजूद हैं, तो बहुत ज़्यादा तादाद बारह तेरह से लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है उनका फ्यूचर इस टाइम दाव पे है। ना रिज़ल्ट आ रहा है, ना वो अगली क्लास में जा पा रहे हैं और ना ही वो कोई प्रोग्रेसिव काम कर पा रहे हैं। तो आई होप एजुकेशन मिनिस्ट्री इस चीज़ पे फोकस करे और असातिज़ा की भर्ती करे। और अगर आप लोगों को असातिज़ा गवर्नमेंट की कोई ड्यूटी कर रहे हैं तो वो भी बेशक करें, मगर स्टूडेंट्स के साथ मत खिलवाड़ करें, उनके फ्यूचर के साथ खिलवाड़ मत करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। मुझे दें इजाज़त, मैं दोबारा आऊँगी एक और यूज़फुल सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।